Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम मैथ के time, speed and distance topic को कवर करेंगे। इस टॉपिक से जितने भी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं या जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, उन सभी टाइप के क्वेश्चन को इस वीडियो में सॉल्व करना सीखेंगे। इस टॉपिक को कॉन्सेप्ट समझ लेंगे। Time, Speed and Distance का बेसिक फार्मूला होता है speed equal distance upon time. चाल बराबर दूरी बटे समय। ये पूरा टॉपिक इस फार्मूले पर ही बेस्ड होता है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम इस फार्मूले का यूज़ करते हैं। अगर किसी व्यक्ति की चाल निकालनी है, उसकी दूरी दी है और समय दिया है, तब हम speed equal distance upon time फार्मूले का यूज़ करते हैं। जब किसी व्यक्ति का समय निकालना है तब हम फार्मूला यूज़ करते हैं time equal distance upon speed. जब व्यक्ति द्वारा चली गई दूरी निकालनी है तब हम फार्मूला यूज़ करते हैं distance equal speed into time. दूरी बराबर चाल गुणा समय। यदि समय को नियत रखा जाए तो वस्तु द्वारा चली गई दूरी उसकी चाल के अनुपात में होती है। जैसे कोई व्यक्ति एक निश्चित समय में डी वन दूरी तय करता है और उसकी चाल है एस वन, और व्यक्ति उसी समय में डी टू दूरी तय करता है और उसकी चाल है एस टू, तब ये दोनों अनुपात में होंगे, तब इसका फार्मूला हो जाएगा D one upon S one equal D two upon S two. यदि चाल को नियत रखा जाए, Speed को कांस्टेंट रखा जाए, तब वहाँ पर तय की गई दूरी समय के अनुपात में होगी। जैसे एक नियत चाल से कोई व्यक्ति डी वन दूरी तय करता है और उसको समय लगता है टी वन का, उसी चाल से वही व्यक्ति डी टू दूरी तय करता है, तब उसको समय लगता है टी टू का। तब दूरी समय के अनुपात में होगी तो फार्मूला हो जाएगा D one upon T one equal D two upon T two. यदि वस्तु द्वारा तय की गई दूरी नियत है, मान लीजिए दूरी डी है, कोई वस्तु एस वन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से डी दूरी को तय करती है और उसका समय है टी वन, और इसी दूरी को वस्तु एस टू चाल से तय करती है और उसका समय है टी टू, तब उसका फार्मूला हो जाएगा S one T one equal S two T two. यदि किसी वस्तु की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में दी हो तो उसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बटे अठारह से गुणा करते हैं। और अगर किसी वस्तु की चाल मीटर पर सेकंड में दी हो तो उसको किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करने के लिए अठारह बटे पाँच का गुणा करते हैं।
यदि दो वस्तुएँ एक ही दिशा में गतिमान हैं, मान लेंगे वस्तु ए पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है और वस्तु बी दस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है और ये दोनों वस्तुएँ एक दूसरे की विपरीत दिशा में चल रही हैं, यानी वस्तु ए बी की ओर जा रही है और वस्तु बी ए की ओर आ रही है, तब इनकी सापेक्ष चाल रिलेटिव Speed, रिलेटिव Speed को आर एस से लिख लेंगे, ये हो जाएगी फिफ्टीन प्लस टेन। तब इनकी चाल आपस में जुड़ जाती है तो सापेक्षिक चाल इनकी हो जाएगी पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। जब दो वस्तुएँ विपरीत दिशा में गतिमान हैं तब उनकी सापेक्ष चाल उन वस्तुओं की चालों के योग के बराबर होती है। और जब वस्तु ए और बी दोनों एक ही दिशा में गतिमान हैं, जब दोनों एक ही दिशा में गतिमान हैं तब इनकी सापेक्ष चाल रिलेटिव Speed हो जाएगी fifteen minus ten five kilometre per hour. जब दो वस्तुएँ समान दिशा में जा रही होती हैं तब उनकी सापेक्ष चाल उन वस्तुओं की चालों के अंतर के बराबर होती है। औसत चाल एवरेज Speed निकालने का फार्मूला होता है total distance upon total time. औसत चाल बराबर हो जाएगा कुल दूरी बटे कुल समय। जब दो वस्तुएँ समान दूरी को अलग-अलग चाल से तय कर रही हैं, मान लेंगे एक वस्तु x है जो एक किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दूरी तय कर रही है और दूसरी वस्तु y है जो b kilometre प्रति घंटा की चाल से दूरी तय कर रही है, और ये दोनों समान दूरियों को अलग-अलग चाल से तय कर रही हैं, तब वहाँ पर average speed A S equal हो जाएगा two A B upon A plus B, जहाँ ए पहली चाल है और बी दूसरी चाल है।
क्वेश्चन दिया है, राम पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर एक पुल को पाँच मिनट में पार कर लेता है, पुल की लंबाई कितनी है?
तो इस तरीके से इनकी औसत चाल निकाल लेते हैं। अब इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे।
राम की चाल Speed इक्वल दिया है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा और पुल को पार करने के लिए उसको समय लग रहा है पाँच मिनट का। मिनट दिया है तो इसे घंटे में कन्वर्ट कर लेंगे तो ये हो जाएगा पाँच बटे साठ, पाँच से भाग दे देंगे साठ में तो समय हो जाएगा एक बटे बारह घंटे। पुल की लंबाई कितनी है? Distance इक्वल होता है Speed इंटू Time, दूरी बराबर चाल गुणा समय। चाल है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा और समय लग रहा है एक बटे बारह का। तीन से भाग दे देंगे इसमें, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा चार, तो ये हो जाएगा पाँच बटे चार किलोमीटर। लेकिन ऑप्शन में मीटर दिया है तो पाँच बटे चार में एक हज़ार का गुणा कर देंगे, चार से भाग दे देंगे इसमें, ये हो जाएगा दो सौ पचास, पाँच का गुणा कर देंगे दो सौ पचास में तो दूरी आ जाएगी बारह सौ पचास मीटर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन दिया है, एक बस किसी यात्रा को 12 घंटे में पूरा कर सकती है। आरंभ की आधी यात्रा 22 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जाती है और बाद की आधी यात्रा 26 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जाती है। दूरी ज्ञात कीजिए। मान लेंगे दूरी x है, इसकी आधी दूरी 22 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जा रही है। टी वन निकाल लेंगे। आधी दूरी 22 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जा रही है बटे बाईस, तो टी वन इक्वल हो जाएगा एक्स अपॉन फोर्टी फोर। दूसरा समय निकालेंगे, टी टू इक्वल हो जाएगा और आधी दूरी 26 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पूरी की जा रही है, x upon two upon twenty six, तो दूसरा समय आ जाएगा एक्स अपॉन फिफ्टी टू। कुल दूरी 12 घंटे में पूरी की जा रही है तो टी इक्वल हो जाएगा T one plus T two. कुल दूरी 12 घंटे में पूरी की जा रही है, टी वन है x upon forty four plus T two है x upon fifty two. LCM इसका आ जाएगा फाइव हंड्रेड सेवेंटी टू, ये हो जाएगा thirteen x plus fifty two से डिवाइड कर देंगे इसको तो ये आ जाएगा इलेवन एक्स और ये ट्वेल्व आवर के इक्वल है। ट्वेंटी फोर एक्स इक्वल हो जाएगा five seventy two multiply twelve, twelve से डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी फोर को, ये हो जाएगा टू, डिवाइड कर देंगे फाइव हंड्रेड सेवेंटी टू को तो ये आ जाएगा टू हंड्रेड एट्टी सिक्स। तो एक्स इक्वल हो जाएगा टू हंड्रेड एट्टी सिक्स किलोमीटर, तो दूरी आ जाएगी दो सौ छियासी किलोमीटर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, एक कार 400 किलोमीटर की यात्रा 12 सही एक बटे दो घंटे में पूरी की। पहली तीन बटे चार यात्रा 30 किलोमीटर प्रति घंटे में की। शेष यात्रा के लिए कार की गति की गणना कीजिए। कुल यात्रा 400 किलोमीटर की है और इसकी तीन बटे चार यात्रा, 400 का तीन बटे चार निकाल लेंगे तो ये हो जाएगा 300। और कुल यात्रा की पहली तीन बटे चार यात्रा 30 किलोमीटर प्रति घंटा में पूरी की, तो समय निकाल लेंगे। यात्रा है 300 बटे और ये 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पूरी की बटे 30 हो जाएगा, 30 से भाग दे देंगे इसमें तो समय आ जाएगा 10 घंटे। कुल यात्रा 400 है और इसकी पहली तीन बटे चार यात्रा 300 है जो कार ने 10 घंटे में पूरी कर ली है, तो शेष यात्रा बचेगी 100 किलोमीटर की। और यात्रा को पूरी करने का समय है बारह सही एक बटे दो घंटे, ये हो जाएगा पच्चीस बटे दो घंटे। और इसके तीन बटे चार यात्रा दस घंटे में पूरी कर रहा है तो दस घंटे को इसमें घटा देंगे। शेष समय निकालेंगे, शेष समय आ जाएगा पाँच बटे दो। शेष यात्रा के लिए कार की गति की गणना कीजिए। Speed इक्वल हो जाएगा Distance अपॉन Time. Distance है सौ किलोमीटर की और समय है पाँच बटे दो, यह हो जाएगा दो सौ बटे पाँच, पाँच का भाग दे देंगे दो सौ में तो चाल हो जाएगी चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन दिया है, एक किसान ने इकसठ किलोमीटर की दूरी नौ घंटे में तय की। वह कुछ तो चार किलोमीटर प्रति घंटा की दर से पैदल चला और कुछ नौ किलोमीटर प्रति घंटा की दर पर साइकिल से चला। उसने पैदल कितनी दूरी तय की? मान लेंगे उसने पैदल एक्स किलोमीटर की दूरी तय की और इस दूरी को वो चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो पहला समय टी वन बराबर हो जाएगा एक्स बटे चार और कुछ नौ किलोमीटर प्रति घंटा की दर पर साइकिल से चला। दूसरा समय निकाल लेंगे टी टू इक्वल हो जाएगा। कुल दूरी इकसठ किलोमीटर की है और एक्स किलोमीटर वो पैदल चल रहा है तो शेष दूरी बचेगी इकसठ माइनस एक्स और इस दूरी को वो नौ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से साइकिल से चल रहा है। कुल समय निकालेंगे टी इक्वल हो जाएगा T one plus T two और वो इकसठ किलोमीटर की दूरी नौ घंटे में तय कर रहा है तो टी इक्वल हो जाएगा नाइन इक्वल टी वन है x upon four plus T two है sixty one minus x upon nine. Nine equal हो जाएगा, एलसीएम ले लेंगे इसका थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा nine x plus two hundred forty four minus four x, तो फाइव एक्स इक्वल हो जाएगा three hundred twenty four minus two hundred forty four, तो एक्स इक्वल हो जाएगा एट्टी अपॉन फाइव, फाइव से डिवाइड कर देंगे इसको तो दूरी आ जाएगी सिक्सटीन किलोमीटर। ये दूरी उसने पैदल तय की है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, यदि दो बसों में से एक बस 300 किलोमीटर की यात्रा सात सही एक बटे दो घंटे में तय करती है और दूसरी 450 किलोमीटर की यात्रा 9 घंटे में तय करती है तो उनकी चाल का अनुपात होगा S one ratio S two निकालना है। 300 किलोमीटर की दूरी सात सही एक बटे दो घंटे में तय करता है तो ये हो जाएगा पंद्रह बटे दो, तो इसकी चाल हो जाएगी चालीस किलोमीटर। और दूसरी दूरी है 450 किलोमीटर, इसे 9 घंटे में तय कर रहा है तो 40 की हो जाएगी 50 किलोमीटर। दोनों का अनुपात निकालना है, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा तो उनकी चालों का अनुपात हो जाएगा चार अनुपात पाँच। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, एक मोटरसाइकिल 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 40 किलोमीटर की दूरी तय करती है। अगली 40 किलोमीटर किस गति से मोटरसाइकिल चलने पर पूरी यात्रा की औसत गति 30 किलोमीटर प्रति घंटा होगी? औसत गति एवरेज Speed, एवरेज Speed को ए एस से लिख लेंगे। ए एस इक्वल होता है two A B upon A plus B, जहां ए पहली चाल है और बी दूसरी चाल है। मोटरसाइकिल की औसत चाल दी है 30 किलोमीटर प्रति घंटा इक्वल टू मल्टीप्लाई पहली चाल है 20 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरी चाल मान लेंगे एक्स है अपॉन ट्वेंटी प्लस एक्स, ये हो जाएगा six hundred plus thirty x equal forty x, तो टेन एक्स इक्वल हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, तो एक्स इक्वल हो जाएगा सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो दूसरी चाल आ जाएगी साठ किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, दो शहर ए और बी एक दूसरे से 360 किलोमीटर की दूरी पर हैं। एक कार ए से बी तक 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाती है और 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से लौट आती है। कार की औसत चाल क्या है? औसत चाल एवरेज Speed निकाल लेंगे। एवरेज Speed इक्वल होता है two A B upon A plus B. Two into पहली चाल है फोर्टी किलोमीटर पर आवर और दूसरी चाल दी है sixty kilometre per hour upon forty plus sixty. ये हो जाएगा एवरेज Speed के इक्वल। एवरेज Speed इक्वल हो जाएगा forty eight hundred upon hundred, zero से जीरो कैंसिल हो जाएंगे तो एवरेज Speed आ जाएगी forty eight kilometre per hour. Option B इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, एक कार सात सात किलोमीटर की क्रमिक चार दूरियों को क्रमशः दस किलोमीटर प्रति घंटा, बीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीस किलोमीटर प्रति घंटा, साठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करती है। इस दूरी के लिए उसकी औसत गति क्या है? सात सात किलोमीटर की चार दूरियां हैं और वो क्रमशः दस, बीस, तीस और साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करती है। तो टोटल Time निकाल लेंगे। टोटल Time इक्वल हो जाएगा, पहली सात किलोमीटर की दूरी दस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय कर रही है, प्लस दूसरी सात किलोमीटर की दूरी बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय कर रही है, प्लस तीसरी सात किलोमीटर की दूरी तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय कर रही है, चौथी सात किलोमीटर की दूरी साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय कर रही है। एलसीएम इसका आ जाएगा सिक्सटी, ये हो जाएगा forty two plus twenty one plus fourteen plus seven, तो टोटल Time हो जाएगा एट्टी फोर अपॉन सिक्सटी। और टोटल Distance हो जाएगी, क्योंकि सात सात किलोमीटर की चार दूरियां तय कर रही है तो टोटल Distance हो जाएगी अट्ठाईस किलोमीटर। इस दूरी के लिए उसकी औसत गति क्या होगी? औसत गति एवरेज Speed इक्वल हो जाएगा total distance upon total time. Total distance है अट्ठाईस किलोमीटर और टोटल Time है चौरासी बटे साठ, तो ये हो जाएगा अट्ठाईस गुणा साठ बटे चौरासी। अट्ठाईस से भाग दे देंगे चौरासी में, तीन बार जाएगा, तीन का भाग दे देंगे साठ में, तो ये हो जाएगा बीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो औसत गति आ जाएगी बीस किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन दिया है, एक मिसाइल तेरह सौ छियासी किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है, एक सेकंड में वह कितनी दूरी तय करती है? मिसाइल की चाल है तेरह सौ छियासी किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे, तो इसमें पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे, अठारह का भाग दे देंगे तेरह सौ छियासी में, ये हो जाएगा सतहत्तर, पाँच का गुणा कर देंगे सतहत्तर में तो ये आ जाएगा तीन सौ पचासी मीटर पर सेकेंड। तो मिसाइल एक सेकेंड में तीन सौ पचासी मीटर की दूरी तय करती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन दिया है, यदि एक व्यक्ति 10 किलोमीटर प्रति घंटे के बदले 14 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से चलता है तो वह 20 किलोमीटर अधिक चलता है, उसने वास्तव में कितनी दूरी तय की? मान लेंगे उसकी वास्तविक दूरी डी इक्वल है एक्स और पहले वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रहा है तो एस वन इक्वल हो जाएगा 10 किलोमीटर प्रति घंटा। तब समय निकालेंगे, टी वन इक्वल हो जाएगा Distance अपॉन Speed. Distance है एक्स किलोमीटर और Speed है 10 किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो जाएगा टी वन के इक्वल, ये हो जाएगी फर्स्ट इक्वेशन। जब वो अपनी चाल 14 किलोमीटर प्रति घंटा कर देता है, एस टू इक्वल हो जाएगा 14 किलोमीटर प्रति घंटा, तब वो 20 किलोमीटर अधिक चलता है, तब दूरी हो जाएगी, वास्तविक दूरी एक्स है और वो 20 किलोमीटर अधिक चल रहा है तो प्लस 20 कर देंगे इसमें। तब दूसरा समय निकालेंगे, टी टू इक्वल आ जाएगा Distance अपॉन Speed, Distance है एक्स प्लस ट्वेंटी और Speed है 14 किलोमीटर पर आवर। ये हो जाएगी सेकेंड इक्वेशन। दोनों इक्वेशन को कंपेयर करा लेंगे, x upon ten equal x plus twenty upon fourteen, fourteen x equal ten x plus two hundred, four x equal हो जाएगा टू हंड्रेड, फोर से डिवाइड कर देंगे टू हंड्रेड को तो एक्स इक्वल आ जाएगा फिफ्टी किलोमीटर। तो वास्तव में उसने पचास किलोमीटर की दूरी तय की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।